नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं आपके साथ Dr. Karishma Kaushik और आप सभी दर्शकों का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल को देख रहे हैं तो बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज हम बात करेंगे जिन जातकों ने किसी भी महीने की सत्रह तारीख पे जन्म लिया है उन जातकों का व्यक्तित्व और साथ ही साथ स्वभाव कैसा होगा, चलिए जान लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें आपके अंकों के स्वामी की, यानी जो आपके रूलिंग प्लैनेट हैं अकॉर्डिंग टू your numbers, तो उनकी अगर हम बात करें तो आप लोगों का जो अंक बनता है एक और सात, यानी सूर्य और केतु का कॉम्बिनेशन है। साथ साथ अगर इन दोनों को ही हम जोड़ देते हैं तो शनि का मूलांक बन जाता है, यानी आठ नंबर बन जाता है। तो सूर्य, शनि और केतु, सूर्य जो है दोनों के ही कहीं ना कहीं शत्रु माने जाते हैं। वहीं पर अगर हम बात करें आप लोगों के व्यक्तित्व और स्वभाव की, तो आप लोग क्रोधित छोटी-छोटी बातों पे अक्सर हो जाते होंगे, मगर वहीं पे आप लोग जो है इमोशनल भी बहुत ज़्यादा होते होंगे, रहस्यमयी आप लोग बहुत ज़्यादा होते होंगे। एक तो केतु का अंक यानी सत्रह, सत्रह में सात, और दूसरा अगर हम सत्रह को जोड़ दें तो बनता है आठ, यानी अगर आठ को हम देखते हैं तो हम आठ ऐसे बनाते हैं, यानी इन्फिनिटी बनता है अगर हम इसको ऐसे जोड़ देते हैं, टेढ़ा कर देते हैं, और सीधा अगर हम बनाते हैं तो एट बनाते हैं, यानी अप्स एंड डाउन्स। आपकी लाइफ में उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा रहते होंगे। वहीं पर आप लोग जो है रहस्यमयी हर चीज़ को लेकर के होंगे, क्योंकि आप लोग जो है अपनी बात केवल अपने तक सीमित रखते हैं। आठ अंक देखें तो पूरी तरह से बंद होता है। उसी तरह से अगर आप लोगों के हम बात कर रहे हैं व्यक्तित्व की, तो कहीं ना कहीं आप लोग जो है ईमानदार होते हैं, मगर वहीं पे किसी को अगर ज़रूरत के समय पे ज़रूरत हो आपकी, तो आप उनकी मदद भी करते हैं। वहीं पर आप लोग हर चीज़ को सबके साथ शेयर करना पसंद नहीं करते। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो आप अपने तक ही सीमित रखना पसंद करते हैं, जिस वजह से लोग आपको रिजर्व नेचर का बोल देते हैं, या फिर हो सकता है कभी-कभी घमंडी भी बोल दिया हो। कोई बात नहीं, क्योंकि आपका स्वभाव ही ऐसा है, घमंडी वाली कोई बात ही नहीं है। अब वहीं पे आप लोगों के लिए जो प्रोफेशंस रहेंगे वो कौन-कौन से रहेंगे। अगर आप लिटरेचर से जुड़ते हैं, अगला अगर आप इंग्लिश से जुड़ते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा अगर आप लॉ सेक्टर से जुड़ते हैं, लॉयर बनते हैं, जज बनते हैं, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा अगर आप अग्नि से जुड़ा हुआ कार्य करते हैं तो भी आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा। वहीं पर आपके लिए जो है लकी कलर्स कौन-कौन से रहेंगे, ऑरेंज, मजेंटा, मेहरून, येलो, ये कलर्स आपके लिए अच्छे रहेंगे। इसके साथ ही साथ grey, military green, brown colour आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। मल्टी कलर्स आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे। वहीं पर अगर हम बात करें और कलर्स की, तो आपके लिए ब्लू और ब्लैक भी कलर काफ़ी हद तक अच्छा रहेगा।
ब्लैक कोशिश कीजिएगा ज़्यादा धारण ना करें, नहीं तो आप और भी ज़्यादा सिक्रेटिव हो जाएंगे। अगर आप प्रोफेशन में किसी भी तरह से लिटरेचर में जाना चाहते हैं, पोएट्री करना चाहते हैं, शायर बनना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप आध्यात्मिकता से जुड़ना चाहते हैं तो भी बहुत अच्छा रहेगा। आपको गुप्त ज्ञान पढ़ने का कहीं ना कहीं शौक भी होगा। आध्यात्मिकता से जुड़े, गुप्त ज्ञान से जुड़े, यानी एस्ट्रो वर्ल्ड से जुड़े, बहुत अच्छा आपके लिए साबित होगा। वहीं पर अगर हम रत्नों की बात करें तो रत्न जो आपके लिए अच्छे रहेंगे वो रहेगा कैट्स आई यानी लहसुनिया, माणिक या फिर नीलम। अब ये तीनों रत्न जो हैं एक साथ नहीं पहने जाते कभी भी, इस चीज़ का ध्यान रख के चलेगा। इनमें से कोई एक रत्न आप धारण कर सकते हैं, मगर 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 अपने ग्रहों का कुंडली के अनुसार विश्लेषण करा करके। तो इसीलिए जो स्क्रीन पे नंबर्स आ रहे हैं उन पे आप दिए गए नंबर्स पे कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं कि कौन सा रत्न इन तीनों में से आपके लिए सबसे अधिक सर्वश्रेष्ठ साबित होगा। वहीं पर अगर हम बात करें आपको क्या कुछ खास चीज़ों का दान करना सही रहेगा, तो आप लोग रविवार के दिन अगर तांबा दान करते हैं तो लाभ प्राप्त होगा। वहीं पर इसके अलावा आप लोग यदि चांदी का दान करें, यानी अगर आप नाग नागिन का जोड़ा बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें, स्पेशली नाग पंचमी के टाइम पे, तो बहुत लाभकारी साबित होगा। इसके अलावा आप लोग यदि शनिवार के दिन काली वस्तुओं का दान करें या फिर रविवार के दिन आप जो है मूली का दान करें तो आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी साबित होगा। शनि की और केतु की पूजा करना आपके लिए बेहद खास रहेगा। जितने भी जीवन में ऑब्स्टेकल्स आ रहे हैं उन परेशानियों से आपको छुटकारा प्राप्त होगा। तो उम्मीद करती हूँ विषय आपको पसंद आया होगा। अगली वीडियो में हम बात करेंगे जिन जातकों ने 18 तारीख को किसी भी महीने पर जन्म लिया है उन जातकों का कैसा होगा व्यक्तित्व, कैसा होगा स्वभाव और क्या कुछ करना रहेगा उनके लिए खास। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, बने रहिए हमारे चैनल के साथ। नमस्कार, जय श्री राधे।
सब्सक्राइब करें Sadhna astro, आपके सुख दुख का साथी।